Elvish Yadav की गिरफ्तारी के बाद में काफ़ी सारी अलग अलग टाइप की न्यूज़ आ रही है। कुछ न्यूज़ उनके फेवर में है और कुछ न्यूज़ उनके अगेंस्ट है। इसी बीच में एक काफ़ी बड़ी न्यूज़ आई थी कि Elvish Yadav ने पुलिस हिरासत में ये कबूल कर लिया है कि हाँ, वो सांपों का व्यापार करते थे और उन्होंने पार्टी के अंदर सांपों की सप्लाई, सांपों के जहर की सप्लाई के बात को भी कबूल लिया है। अब उनके मदर और Father एक न्यूज़ चैनल में आए हुए हैं जहां पर उनका इंटरव्यू हो रहा है। उस न्यूज़ चैनल के इंटरव्यू के दौरान में उनके Father ने खुद ये बात को कबूला है कि Elvish के बारे में जो बातें उड़ रही है कि उन्होंने कबूल लिया है कि उन्होंने ये सब काम किए हैं, वो इसमें शामिल है, वो सब झूठ है। वहाँ पर न्यूज़ रिपोर्टर ने जब ये पूछा कि आपको कैसे पता, तो उन्होंने बताया कि वो खुद कल Elvish से मिल के आए हैं। Elvish ने बताया है कि उनसे ऐसा कुछ भी सवाल नहीं किया गया, ना उन्होंने कुछ भी ऐसा बोला है, बस उनसे सिर्फ उनकी मेडिकल रिपोर्ट की गई है और उसके बाद में उनकी गिरफ्तारी कर ली गई है। जो भी ये चीज़ें कही जा रही है कि Elvish ने ये सब चीज़ें कबूल ली है, वो सब चीज़ें गलत है, झूठी है, बेबुनियाद है। आपका क्या कहना है इस बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइएगा।